हेलो दोस्तों, नमस्कार एंड स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे Old Question Paper की एक और सीरीज लेके आज फिर हम आपके लिए आ गए हैं। तो इस वीडियो में हमने शामिल किए हैं Banaras Hindu University MPEd entrance exam 2019 old question paper से लिए गए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की सीरीज। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है क्योंकि ये क्वेश्चंस पहले भी बहुत से एग्जाम्स में एज it is पूछे जा चुके हैं और आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में इन क्वेश्चंस के पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखें। प्रीवियस वीडियो में हमने आपको 1 टू 30 क्वेश्चन सॉल्व करा दिए थे। इस वीडियो में हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कराने वाले हैं। So let's start with question number 1 and it is asking that extensive interval method improves. Extensive interval method क्या इंप्रूव करता है? And the correct answer is endurance, यानी कि इससे सहनशीलता को इंप्रूव किया जा, जाता है। एक्सटेंसिव इंटरवल मेथड इंप्रूव सहन एंड्योरेंस यानी कि सहनशीलता। Next question, factors influencing growth are, यानी कि वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक निम्न में से कौन से हैं? और उपरोक्त सभी, यानी कि हेरिडिटी, न्यूट्रिशन और एक्सरसाइज, ये सभी कारक वृद्धि को प्रभावित करते हैं। Option number 4 is correct here. Next, which organ is responsible for speech? निम्न में से कौन सा अंग बोलने के लिए उत्तरदायी है? Option number 4 is correct here, larynx, जिसे वॉइस बॉक्स के रूप में भी जाना जाता है और ये रेस्पिरेटरी सिस्टम में पाया जाता है। Next, when a part of body has a friction against anything it results in, यानी कि जब शरीर का कोई भाग किसी चीज से रगड़ खाता है तो उसका परिणाम क्या होता है? और इसका परिणाम होता है बर्निंग सेंसेशन यानी कि जलन। ये करेक्ट आंसर है। Next, first Commonwealth Games were held in, और फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स देखिए कहाँ हुए थे? तो आप सभी को पता है 1930 हैमिल्टन कनाडा से कॉमनवेल्थ गेम्स की शुरुआत की गई थी, यानी राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन 1930 हैमिल्टन कनाडा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग, मानव शरीर में सैडल ज्वाइंट कहाँ पे पाया जाता है? And the correct answer is option number, saddle joint की बात की जा रही है यानी कि अंगूठे में। This is correct answer. Option number, sorry, अंगूठे में, अंगूठे में यानी कि सिर्फ अंगूठा होगा, पैर के अंगूठे में नहीं, अंगूठे में यानी कि thumb is correct answer. Option number 4, अंगूठे में पाया जाने वाला ज्वाइंट है सैडल ज्वाइंट, जो कि एक प्रकार का साइनोवियल ज्वाइंट है और फ्रीली मूवेबल ज्वाइंट में आता है। Next question, the top spin on volleyball causes, यानी कि वॉलीबॉल पर टॉप स्पिन का परिणाम निम्न में से क्या होता है? Option number C is correct here, lower angle of rebound is correct answer. Next, what kind of food are vitamin known as? Vitamin भोजन के किस प्रकार में शामिल किए जाते हैं? Option number one is correct here, protective food. जो विटामिन एंड मिनरल्स होते हैं वो किसी तरह की एनर्जी नहीं देते और ना ही नई सेल्स के बनने में हेल्प करते हैं, तो ना ही इन्हें एनर्जी गिविंग फूड और ना ही बॉडी बिल्डिंग फूड, बल्कि इन्हें प्रोटेक्टिव फूड के रूप में जाना जाता है जो कि डिसीजेज यानी रोगों से हमारी रक्षा करते हैं। नेक्स्ट, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है या एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी कैलोरी मिलती है? तो option number three is correct here, four K C L is correct answer. Next, conditions response theory was put forward by, यानी कि कंडीशन रिस्पॉन्स सिद्धांत के प्रतिपादक निम्न में से कौन है? Option number B is correct here, Pavlov के द्वारा कंडीशन रिस्पॉन्स थ्योरी का प्रतिपादन किया गया था। Next question, when muscle contract but no movement take place, जब मांसपेशी संकुचित होती है परंतु कोई गति नहीं होती तो इसे क्या कहा जाता है? इसे आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में या स्टैटिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन को स्टैटिक कॉन्ट्रैक्शन और आइसोकाइनेटिक कॉन्ट्रैक्शन को डायनेमिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में जाना जाता है। ओके, आइसोटोनिक को, सॉरी, आइसोटोनिक कॉन्ट्रैक्शन को डायनेमिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में जाना जाता है और आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन को स्टैटिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में। और जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो क्या है कि जब मांसपेशी संकुचित होती है परंतु कोई गति नहीं होती तो correct answer option number four isometric contraction इसे कहा जाता है। Next, Plato is referred to as father of, और प्लेटो को किसके जनक के रूप में जाना जाता है? तो आइडियलिज्म यानी आदर्शवाद के जनक के रूप में प्लेटो को जाना जाता है। नेचुरलिज्म के जनक के रूप में रूसो को और प्रेग्मेटिज्म के जनक के रूप में जॉन डीवी को जाना जाता है। Next question, the test of significance used for comparing two mean score is, option number three is correct here. Means दो माध्य अंकों की तुलना में प्रयोग की जाने वाली सार्थक विधि निम्न में से कौन सी है? तो T test for the comparing two mean score is T test. Next, match the following से रिलेटेड क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे, and the correct answer is option number B. Means hinge joint is related to neck, hinge joint, sorry hinge joint का संबंध जो है वो देखिए किससे है, तो नी से है। हिंज जॉइंट नी में पाया जाता है और नी के साथ साथ एल्बो में भी हिंज जॉइंट पाया जाता है, आपको पता है। सैडल जॉइंट प्रीवियस क्वेश्चन में हमने आपको बता दिया, इसका संबंध थंब से है, थंब में पाया जाने वाला जॉइंट है saddle joint. Ball and socket joint जो है वो शोल्डर में पाया जाता है और हिप में पाया जाता है, और पाइवट जॉइंट जो है वो नेक में पाया जाता है। तो option number two is correct here, ये यहाँ पे सही मिलान है। Let's move to next question and it is asking शारीरिक शिक्षा की कक्षा में विषय वस्तु प्रस्तुत करने के सही क्रम का चयन करना है, यानी कि select the correct sequence of presenting subject matter in the class of Physical Education. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और जो सही सीक्वेंस है वो हम आपको बता देते हैं। ऑप्शन नंबर 4, यानी कि demonstration, then practice, then correction and evaluation, ये यहाँ पे सही सीक्वेंस है, प्रदर्शन, अभ्यास, सुधार एवं मूल्यांकन। Next question, number of matches in first round of knockout tournament of 23 teams will be, यानी कि 23 टीमों के नॉकआउट प्रतियोगिता में प्रथम चक्र में कुल मैचों की संख्या कितनी होगी? And option number 2 is correct here, 8 is correct answer. Next 46, question number 46 का जो करेक्ट आंसर है वो यहाँ पे है 7। 23 टीमों के नॉकआउट प्रतियोगिता के प्रथम चक्र में मैचों की संख्या जो है वो होगी 7। This is correct answer. Next question, school health programme does not include, यानी कि इस विद्यालयी स्वास्थ्य कार्यक्रम में क्या शामिल नहीं किया जाता है? तो option number D is correct here, यानी कि स्वास्थ्य अनुसंधान health research is not included in school health programme. Next, first step in sport management is, और खेल प्रबंधन में जो प्रथम चरण होता है वो क्या होता है? Planning. This is correct answer. Next, which of the following is considered as genetic endowment, निम्न में से कौन सा अनुवांशिक धरोहर के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन नंबर 3 स्पीड, गति को अनुवांशिक धरोहर के रूप में जाना जाता है। Next, in long jump wind velocity is measured for a period of, और लंबी कूद में लंबी कूद प्रतियोगिता में वायु का वेग कितने समय के लिए मापा जाता है? And the correct answer is option number 2, यानी कि 5 सेकेंड के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय प्रवृत्ति जानने हेतु सबसे विश्वसनीय माप क्या है? Option number 1 mean. What is the most reliable measure to know the central tendency? तो mean is correct answer. Next, if research can be defined in one single term then research is, यदि शोध को एक शब्द के द्वारा परिभाषित करना है तो शोध को किस रूप में जाना जाता है? And the correct answer is all of the above, यानी कि सभी। इसे डिस्कवरी, इन्वेंशन या न्यू नॉलेज के रूप में जाना जाता है। Okay, all of the above is correct answer. Next, critical thinking is the necessary part of which kind of research? And the correct answer is option number B, basic research. Critical thinking जो है, sorry sorry philosophical research, critical thinking की बात की जा रही है। क्रिटिकल थिंकिंग यानी कि जटिल विचार, तो this is part of philosophical research. सोच के बारे में यहाँ पे बोला जा रहा है, जटिल विचार, क्रिटिकल थिंकिंग, तो philosophical research is correct answer. Next, Second quartile is also known as, and option number two is correct here, median. Second quartile को मीडियन के नाम से जाना जाता है, मीडियन के रूप में जाना जाता है। Next, which of the following is not treated as variable, यानी निम्न में से कौन सा चर नहीं माना जाएगा? तो option number A is correct here, name. नाम को किसी भी वेरिएबल या चर के रूप में यहाँ पे नहीं माना जाएगा। Next, which of these is called measure of variability, निम्न में से कौन सा विचलन का मानक है? तो रेंज डेविएशन जो है it is known as measure of variability. Next, the type of research are, and the correct answer is option number A, यानी कि basic research, action research and applied research types of research में शामिल किए जाते हैं। Basic research, action research and applied research is correct answer. Now next question, measure of central tendency helps to know, केंद्रीय प्रवृत्ति के मापन से ज्ञात होता है। Option number B is correct here, status of a group, यानी कि दल की स्थिति के बारे में पता चलता है केंद्रीय प्रवृत्ति के मापन से। Next, second last question of the series की a research proposal means, option number C is correct here, blueprint of research work to be completed, यानी भविष्य में पूर्ण किए जाने वाले शोध प्रस्ताव की रूपरेखा को रिसर्च प्रपोजल के रूप में जाना जाता है। Last question of the series की which of the following is an intrinsic reward of sport, यानी कि निम्न में से कौन सा खेल का आंतरिक इनाम है? तो ये आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा दोस्तों कि निम्न में से कौन सा खेल का आंतरिक इनाम है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, have a nice day.